Welcome friend, आज के इस वीडियो में हम लोग वर्ल्ड के कुछ फेमस एरियाज़ को देखेंगे जो कि विभिन्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। पहले हम लोग शॉर्ट में देखेंगे, उसके बाद हम लोग डिटेल में देखेंगे। तो चलते हैं हम लोग नॉर्थ अटलांटिक ओशन की तरफ। नॉर्थ अटलांटिक ओशन में हम लोग देखेंगे वेस्टर्न साइड में, यहाँ पर सारगेसो सी है। Sargasso Sea is sea within ocean, मतलब महासागर के अंदर सागर। तो ये आप ध्यान में रखना है। अब इसके बाद यहीं पर हम लोग देखते हैं एक है बरमूडा ट्रायंगल। यहाँ बरमूडा है और यहाँ आपको मियामी है और यहाँ प्यूर्टो रिको है। इन तीनों एरिया को मिलाने पर एक ट्रायंगुलर एरिया का निर्माण होता है जिसे कहते हैं बरमूडा ट्रायंगल। ऐसा माना जाता है कि इस एरिया से जो भी शिप पासेस करती है या एरोप्लेन, वो मिस्टीरियसली डिसअपियर हो जाता है, मतलब रहस्यमय तरीके से गायब हो जाते हैं, उसका कुछ भी पता नहीं चलता। उसके बाद हम लोग चलते हैं आगे साउथ अमेरिका की ओर। साउथ अमेरिका में हम लोग देखेंगे lithium triangle. Lithium triangle Bolivia, Argentina और चिले, इन तीनों को मिलाने से आप देख रहे हैं एक ट्रायंगुलर एरिया का निर्माण हो रहा है, इसे LITHIUM TRIANGLE कहते हैं। यह एरिया वर्ल्ड भर में फेमस है लिथियम प्रोडक्शन और लिथियम रिजर्व के लिए। इसके बाद हम लोग चलते हैं मिडिल ईस्ट की तरफ। मिडिल ईस्ट की तरफ चलते हैं इजिप्ट वाला पार्ट में। ये है इजिप्ट, और इजिप्ट होकर के इजराइल, लेबनान, फलस्तीन, सीरिया और इराक वाला ये वाला पार्ट, इस वाले पार्ट को कहते हैं हम लोग FERTILE CRESCENT. ऐसा इसलिए कहते हैं कि इस एरिया में यहाँ नाइल रिवर फॉलो करती है और यहाँ पर आपको जॉर्डन रिवर फॉलो करती है और यहाँ पर आपको यूफ्रेट रिवर फॉलो करती है। इन तीनों रिवर के कारण यहाँ क्रेसेंट शेप में एक फर्टाइल लैंड का निर्माण होता है जिसे FERTILE CRESCENT कहते हैं। यह वाला पार्ट बहुत ही उपजाऊ पार्ट है। इसके बाद हम लोग चलते हैं आगे, आगे चलते हैं GOLDEN CRESCENT को देखते हैं। ईरान, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, इन तीनों एरिया को मिलाकर कॉमन रूप से GOLDEN CRESCENT के नाम से जाना जाता है। ऐसा इसलिए कि यहाँ से वर्ल्ड भर में इलीगल ड्रग सप्लाई किया जाता है और यहाँ बहुत ही ज़्यादा इलीगल अफीम और ड्रग प्रोड्यूस किया जाता है। इसी तरह का एक एरिया है आपको साउथ ईस्ट एशिया में। साउथ ईस्ट एरिया एशिया में हम लोग देखते हैं तो साउथ ईस्ट एशिया में हम लोग इसी तरह के एरिया कहते हैं GOLDEN TRIANGLE. ये लाओस और ये म्यांमार, ये थाईलैंड, इन तीनों को मिलाकर एक एरिया का डेवलपमेंट होता है जिसे कहते हैं GOLDEN TRIANGLE. ये एरिया भी आपको इलीगल ड्रग के लिए फेमस है। इसके बाद चलते हैं हम लोग इक्वेटोरियल पैसिफिक ओशन की तरफ, वेस्टर्न साइड में। वेस्टर्न साइड में इक्वेटोरियल पैसिफिक में चलते हैं हम लोग, तो यहाँ पर है आपको CORAL TRIANGLE. ये सोलोमन आइलैंड है, ये फिलीपींस है और ये इंडोनेशिया है। इन तीनों पॉइंट को मिलाने पर आपको एक ट्रायंगुलर रीजन दिख रहा होगा, इस एरिया को कहते हैं CORAL TRIANGLE. इसके बाद हम लोग चलते हैं आगे पैसिफिक ओशन में ही देखेंगे तो हम लोग चलते हैं पैसिफिक ओशन में देखते हैं। पैसिफिक ओशन में हम लोग देखते हैं इस वाला पार्ट में, यहाँ पर अड़तालीस डिग्री लेटीट्यूड के आसपास, अड़तालीस डिग्री साउथ लेटीट्यूड के आसपास और एक सौ तेईस डिग्री लॉन्गिट्यूड के आसपास यहाँ पे POINT NEMO है। POINT NEMO जो है आपको फेमस है ग्रेवयार्ड ऑफ सैटेलाइट, मतलब उपग्रह का कब्रगाह के रूप में। यह पॉइंट लैंड वाले पार्ट से सबसे फारदेस्ट पॉइंट है और कहीं भी ओशन में, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद हम लोग देखते हैं पैसिफिक ओशन के पेरिफेरियल एरिया में ये वाला पार्ट देखते हैं। ये वाला पार्ट को हम लोग कहते हैं रिंग ऑफ फायर या पैसिफिक रिंग ऑफ फायर या अग्निवृत्त। ऐसा इसलिए कहा जाता है कि यहाँ पर टू प्लेट बाउंड्री कन्वर्ज होती है, एक दूसरे से टकराती है, जिसके कारण यहाँ बहुत सारे एक्टिव वोल्केनो पाए जाते हैं और बहुत ही अर्थक्वेक प्रोन जोन है, जिसके कारण इसे पैसिफिक रिंग ऑफ फायर भी कहा जाता है। अब इसके बाद हम लोग आगे डिटेल से देखते हैं। तो चलते हैं हम लोग सबसे पहले सारगेसो सी को देखते हैं नॉर्थ अटलांटिक ओशन वाला पार्ट में। नॉर्थ अटलांटिक ओशन वाला पार्ट में यहाँ पर देखते हैं सारगेसो सी। सारगेसो सी का खासियत है कि यह एकमात्र ऐसा सी है वर्ल्ड में जिसके सारे बॉर्डर लाइन ओनली और ओनली ओशनिक करंट के द्वारा डिटरमाइन किया जाता है, यानी डिफाइन किया जाता है। और कोई भी ऐसा ओशन और सी नहीं है वर्ल्ड में जिसका सभी बॉर्डर लाइन ओशनिक करंट के द्वारा घिरा हो। जैसे आप इसके नॉर्थ में देखेंगे तो नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट, यदि नॉर्थ ईस्ट में देखेंगे तो यहाँ एजोर्स करंट, यदि आप इसके साउथ ईस्ट में देखेंगे तो कैनारी करंट, और यदि साउदर्न पार्ट में देखेंगे तो नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट फॉलो करती है। यदि आप इसके साउथ वेस्टर्न पार्ट में देखेंगे तो एंटलीज करंट फॉलो करती है, और यदि इसके नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में देखेंगे तो यहाँ पर गल्फ स्ट्रीम फॉलो करती है। इसी के द्वारा इनका बॉर्डर डिटरमाइन किया गया। अब इसका नाम सारगेसो सी एक फ्री फ्लोटिंग सीवीड सारगेसम के नाम पे पड़ा है, जो कि ब्राउन कलर का एक माइक्रो अलगी है जो कि ट्रॉपिकल और टेम्परेट ओशन में पाया जाता है। अन्य सीवीड जो होते हैं उनको रिप्रोड्यूस करने के लिए ओशनिक फ्लोर की आवश्यकता होती है, जबकि सारगेसम को कोई भी ओशनिक फ्लोर की आवश्यकता नहीं होती है। ये हाई सी में वाटर लेयर के ऊपर खुद रिप्रोड्यूस हो जाता है, इसलिए इसे हेलोप्लेजेइक अलगी भी कहा जाता है। ये सारगेसो सी आपको बहुत सारे एनिमल्स और फिश के लिए हैबिटेट का काम करती है। जैसे कि आप यहाँ देखेंगे octopus, fish, shrimp, turtle, humpback whales, tuna इत्यादियों के लिए घर का काम करती है।
अब ये सारगेसो सी का जो बीच वाला पार्ट है ये लगभग लगभग आपको शांत रहता है, काम रहता है, और यहाँ का यदि डीप में जाएंगे तो यहाँ का वाटर बिल्कुल ब्लू आपको दिखेगा। अब चल बरमुंडा ट्रायंगल को देखते हैं, नॉर्थ अटलांटिक ओशियन के वेस्टर्न साइड में, जहाँ पे हम लोग सारगेसो सी को देखे हैं। यहाँ जैसा कि हम लोग पहले देखे हैं कि यहाँ बरमुंडा है, यहाँ मियामी है और यहाँ प्यूर्टो रिको है। तीनों को मिलाने से आपको बरमुंडा ट्रायंगल का निर्माण होता है। ऐसा माना जाता है कि यहाँ से यदि कोई भी एयरक्राफ्ट और शिप पासेस होती है तो वो मिस्टीरियसली डिसअपियर हो जाता है, अर्थात आपको बिल्कुल गायब हो जाता है रहस्यमयी तरीके से। इसलिए इसे डेविल्स ट्रायंगल भी कहा जाता है, अर्थात भूतिया त्रिभुज भी कहा जाता है। इसके पीछे का कुछ कॉन्सेप्ट है कि जैसा कि हम लोग जानते हैं यहाँ शैलो वाटर वाला पार्ट है, इस कारण से यहाँ पर बहुत ज़्यादा मीथेन गैस इमर्ज होता है। मीथेन गैस एमिशन होने के कारण यहाँ के वाटर का डेंसिटी डिक्रीज कर जाता है और जब यहाँ से शिप पासेस करती है तो वो कंपैरेटिवली भारी हो जाता है और सबमर्ज कर जाता है। और जब यहाँ से फ्लाइट गुजरती है ऊपर से तो उसके इंजन में आपको मीथेन गैस पहुँच करके आग लगा देती है। जैसा कि हम लोग जानते हैं मीथेन गैस आपको फ्लेमेबल होता है, ज्वलनशील होता है, जिसके कारण से ऊपर से गुजरने वाली फ्लैट में भी आग लग जाता है उसके इंजन में। अब दूसरा कॉन्सेप्ट है कि आप जैसा कि देखे हैं कि ये सारगेसो सी वाला पार्ट है और सारगेसो सी वाला पार्ट जो है आपको इसका ओशनिक वाटर बीच वाला पार्ट जो होता है बिल्कुल शांत होता है और ये चारों तरफ से ओशनिक करंट से घिरा हुआ है, तो इसलिए इसमें जो भी शिप इंटर करता है वो ट्रैप कर जाता है और डूब जाता है। और एक कॉन्सेप्ट और है एलियन वाला कॉन्सेप्ट, जो कि अनबिलीवेबल है। कहा जाता है कि दूसरे ग्रह से एलियन आके यहाँ से आदमी को लेके चले जाते हैं पकड़ के। और दूसरा कॉन्सेप्ट है एक और गल्फ स्ट्रीम वाला कॉन्सेप्ट। गल्फ स्ट्रीम जैसा कि हम लोग जानते हैं कि यहाँ से पासेस करती है, गल्फ स्ट्रीम वार्म होता है जिसके कारण से यह एरिया गर्म हो जाता है और यहाँ वायलेंट विंड और स्टॉर्म ब्लो करने लगता है, चलने लगता है हरिकेन टाइप का, जिसके कारण भी यहाँ से जब शिप पासेस होती है या एरोप्लेन ऊपर से गुजरती है तो वो डिसअपियर हो जाता है। तो ये ध्यान में रख सकते हैं। उसके बाद और भी कुछ कहा जाता है कि यहाँ मैग्नेटिक फील्ड का भी इम्पैक्ट पड़ता है। हालांकि यू एस ए का नेवी ऐसा कुछ भी मानने से इनकार करता है। यू एस ए के नेवी का कहना कि ऐसा कुछ भी यहाँ नहीं है और और यहाँ साइंटिफिक रिसर्च किया गया है जिसमें यह पता लगाया गया है कि वर्ल्ड में जितने भी शिप सबमर्ज करते हैं, एरोप्लेन डिसअपियर होते हैं, उससे कहीं यहाँ ज़्यादा डिसअपियर नहीं करता है, इसलिए यह कॉन्सेप्ट बिल्कुल गलत है। अब चलते हैं दूसरा कॉन्सेप्ट पर।
तो LITHIUM TRIANGLE को देखते हैं, जैसा कि हम लोग पहले ही देख चुके हैं, बोलाविया, अर्जेंटीना और चिली वाला पार्ट में। यह क्षेत्र वर्ल्ड का लगभग पचहत्तर परसेंट लिथियम कैरी करता है, रिजर्व के रूप में रखा हुआ है, और यहाँ प्रोडक्शन भी लगभग इतना ही होता है। और चिली जो है आपको चिली में सबसे ज़्यादा विश्व का लिथियम रिजर्व है, और जबकि प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा कौन करता है? ऑस्ट्रेलिया करता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। रिसेंटली इंडिया का खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड कविल जो है आपको अर्जेंटीना से एक एग्रीमेंट किया है वहाँ पर लिथियम एक्सट्रैक्शन के लिए। इंडिया में भी आपको लिथियम खोजा गया है साउथ कर्नाटक के मांड्या डिस्ट्रिक्ट में और जम्मू कश्मीर में कोई रियासी डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर, तो आप ध्यान में रखेंगे। इसके बाद चलते हैं हम लोग आगे, मिडिल ईस्ट FERTILE CRESCENT की तरफ चलते हैं हम लोग। जैसा कि हम लोग पहले ही देख चुके हैं इस वाले एरिया को, यहाँ पर जैसा कि हम लोग देख रहे हैं नाइल रिवर फॉलो करती है और यहाँ जॉर्डन रिवर फॉलो करती है और यहाँ यूफ्रेट्स रिवर फॉलो करती है मेसोपोटामिया वाले पार्ट में। इस एरिया के अंतर्गत आपको Egypt, Israel, Palestine, Jordan, Lebanon आपको आता है और कुवैत, सीरिया, इराक और थोड़ा सा टर्की का भी पार्ट आता है ये FERTILE CRESCENT वाले एरिया में। इसे कार्डल ऑफ सिविलाइजेशन भी कहा जाता है, मतलब सभ्यता का जन्मदाता भी कहा जाता है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि अर्लीस्ट सिविलाइजेशन का उत्पत्ति या एस्टेब्लिशमेंट इसी एरिया में होता है, जैसे सुमेरिया सिविलाइजेशन का। तो आप देख सकते हैं। अब चलते हैं हम लोग आगे, GOLDEN CRESCENT वाला पार्ट में चलते हैं। जैसा कि हम लोग पहले ही देख चुके हैं, यह एरिया आपको ड्रग्स प्रोडक्शन के लिए नोटोरियस है, पाकिस्तान और अफगानिस्तान और ईरान वाला पार्ट ये वाला है। यह नाइनटीन फिफ्टी से प्रचलित एरिया है। यहाँ पर लगभग आपको वर्ल्ड का नब्बे परसेंट इलिसिट ड्रग प्रोड्यूस किया जाता है, जिसमें सबसे ज़्यादा पॉपुलर है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान में आपको नब्बे परसेंट अफीम प्रोड्यूस किया जाता है वर्ल्ड का, और यहीं से आपको हर जगह लगभग लगभग सप्लाई किया जाता है इलीगल रूप में। जैसा कि यहाँ से आप देखेंगे तो रसिया की ओर ऊपर की ओर भेजा जाता है इलीगली, और इंडिया में भी आपको पंजाब हरियाणा वाले क्षेत्र में यहीं से सप्लाई किया जाता है। उसके बाद हम लोग देखते हैं GOLDEN TRIANGLE, जो नाइनटीन एटी में आया कॉन्सेप्ट में। ये भी सेम ही है, बस इसका नाम है GOLDEN TRIANGLE. Myanmar और आपको लाओस और थाईलैंड वाला एरिया ये वाला, यहाँ भी आपको सेम चीज़ नारकोटिक्स ड्रग्स और इलीगल ड्रग्स प्रोड्यूस किया जाते हैं, अफीम, हशीश, प्रोड्यूस किया जाते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा आपको म्यांमार में प्रोड्यूस किया जाता है। म्यांमार से प्रोड्यूस करके आपको नॉर्थ ईस्ट वाले, इंडिया के नॉर्थ ईस्ट वाले पार्ट में बहुत ही ज़्यादा सप्लाई किया जाता है, जिसके कारण से और यहाँ से आपको इस एरिया में बिहार तक, यूपी तक पहुँच जाता है। इस एरिया से आपको नारकोटिक्स ड्रग्स और अफीम और गांजा ये सब। इसके बाद थोड़ा सा हम लोग आगे चलते हैं CORAL TRIANGLE की ओर, जो हम लोग पहले ही देख चुके हैं इक्वेटोरियल पैसिफिक में वेस्टर्न साइड में। CORAL TRIANGLE वाला जैसा कि हम लोग पहले देख चुके हैं कि ये सालोमन आइलैंड है, ये फिलीपींस है और ये इंडोनेशिया है और ये तिमोर इजलेट है। इन सबों को मिलाकर एक ट्रायंगुलर क्षेत्र का निर्माण हुआ है जिसे CORAL TRIANGLE कहते हैं। यहाँ पर लगभग आपको वर्ल्ड का छिहत्तर परसेंट कोरल स्पेसीज पाए जाते हैं, जिसमें छह सौ स्पेसीज ऑफ रीफ है। तो ये आप ध्यान में रख सकते हैं। इस एरिया को अमेजॉन ऑफ the सी भी कहा जाता है, अमेजॉन ऑफ the सी, क्योंकि यहाँ मैरीन एनिमल्स का बहुत ही ज़्यादा डाइवर्सिटी है, इसलिए इसे अमेजॉन ऑफ the सी भी कहा जाता है। और ये बहुत ही ज़्यादा मात्रा में बायोडाइवर्सिटी जो मैरीन से रिलेटेड होते हैं उसको सपोर्ट करता है। तो आप ये ध्यान में रखेंगे। इसके अंतर्गत इंडोनेशिया, मलेशिया, आपको पापुआ न्यू गिना, फिलीपाइंस और सोलोमन आइलैंड, तिमोर इजलेट इसके अंतर्गत आते हैं। इसके बाद यदि हम लोग थोड़ा सा कोरल से ही रिलेटेड देखेंगे, ऑस्ट्रेलिया वाला पार्ट में देखेंगे, ऑस्ट्रेलिया के नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में देखेंगे, यहाँ पर इस एरिया में समुद्र में, ओशन में, तो यहाँ पे है GREAT BARRIER REEF. ये क्वींसलैंड स्टेट है, उसी के सटे हुए हैं। तो ये भी आप ध्यान में रखेंगे, ये विश्व का सबसे लंबा रीफ है। अब चलते हम लोग आगे चलेंगे पैसिफिक ओशन में ही POINT NEMO को देखते हैं। साउथ पैसिफिक ओशन में आपको अड़तालीस डिग्री साउथ लैटिट्यूड और एक सौ तेईस डिग्री वेस्ट लॉन्गिट्यूड के आसपास POINT NEMO है, जिसको ग्रेवयार्ड ऑफ सैटेलाइट या स्पेसक्राफ्ट सेमेट्री भी कहा जाता है, मतलब उपग्रहों का कब्रगाह भी कहा जाता है। और इसका दूसरा नाम पॉल ऑफ इनएक्सेसिबिलिटी भी है। यह लैंड पास लैंड वाले पार्ट से सबसे दूर पर स्थित ओशन में कोई भी एक पॉइंट है, तो ये ध्यान में रखना है। और यहाँ पे जितने भी यूज्ड, जिसका कोई भी काम नहीं है स्पेस में, ऐसे सैटेलाइट को यहाँ पर बैक डाउन किया जाता है, गिराया जाता है, मतलब स्पेस डेब्रिस को यहाँ पे गिराया जाता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। अब देखते हैं हम लोग यहीं पर पैसिफिक रिंग ऑफ फायर, जो कि हम लोग पहले ही देख चुके हैं। पैसिफिक रिंग ऑफ फायर जैसा कि हम लोग जानते हैं कि ये वाला पार्ट है, यहाँ पर ये ओशनिक प्लेट और इधर से कॉन्टिनेंटल प्लेट एक दूसरे से कोलाइड करती है, जिसके कारण क्या होता है, ओशनिक प्लेट अंदर चला जाता है और मेल्ट करने के बाद वह एक्सप्लोड करता है और इस एरिया में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में वेलकेनो, एक्टिव वेलकेनो उत्पन्न होता है और अर्थक्वेक भी बराबर आते रहता है, जिसको आप इस फिगर से देख सकते हैं। जैसा कि आपको दिख रहा है यहाँ बहुत सारे वेलकेनो है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको उजफुराल है, मिस्टी है, कोटोपैक्सी है, पाओस है, लजालको है, पोपोकैटेप्टी है, उसके बाद एसटी हेलेन, रेनियर और कटमाई, उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं टाल, मैरेपी और कराकातोआ और शिमेरू, और यहाँ देख सकते हैं रुपेहू। ये सब एक्टिव वेलकेनो है। और ये रेड वाला पार्ट जो देखेंगे ये इसी को जाना जाता है पैसिफिक रिंग ऑफ फायर के नाम से। और आपको ये जो दिख रहा है ट्रायंगुलर ब्लैक में लाइन, ट्रायंगल का मार्क क्या हुआ, ये है आपको कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्री वाला पार्ट्स। तो friends, thank you for listening, have a nice day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।